नमस्कार में साक्षी आमेनस नूजलाई में और स्वागते देखते आज की खास खबर सलमान के साथ हर दिन नया और अलग होता है मुंबई कटिना कैफ और सलमान खान के रिष्टे के बारे में तो हर कोई जानता है एक ऐसा टाइम भी था जब कैट और सलमान के प्यार की किस्से आम हो गए थे यहाँ तक की बात शादी तक पहुच गई अब काफी टाइम बाद कैटिना ने सलमान को लेकर खुल कर बात की है कैटिना ने सलमान की जिंदगी में उस वक्त एंट्री मारी जब वो एश्वरे राय से अपना रिष्टा तूटने पर बेहग दुखी थे दोनों की दोस्ती हुई और सलमान की वज़़े से कैटिना क्याफ को फिल्म में मिली धीरे धीरे बॉलिवुड में कैटिना को सलमान की गल्फरेंड के रूप में पहचानने जाना लगा कैटिना और सलमान अपनी परसनल लाइफ को लेकर कभी बात नहीं करते लेकिन एक दूसरे के लिए दोनों का नेचर आज भी वैसा ही है जैसा कुछ साल पहले था हाली में दिये गए एक इंटर्व्यू में कैट ने सलमान के लिए एक ऐसी बात कही जिससे ये साफ होता है कि आज भी उनके दिल में सलमान के लिए एक खास जगह है रणवीर से ब्रेक अप के बाद कैट को समझ आ गया है कि सलमान जैसा हमसफर उन्हें कभी नहीं मिल सकता कैटरिना ने कहा सलमान के साथ हर दिन अलग हो और मज़िदार होता है कोई नहीं जानता कि वो कब क्या कह दे इसलिए जब सलमान उनके साथ होते है तो हर दिन नया होता है इसके अलावा कैट ने ये भी बताया कि सलमान ने उन्हें भारत के लिए अपरोज नहीं किया यहाँ तक कि जब कैटरिना ने ये फिल्म साइन कर ली तब भी उन्होंने उन्हें कॉल नहीं किया शायद इसलिए कैट ने कहा सलमान क्या सोच रहे है कोई नहीं जानता तो आमेने स्नीज लाइक की कपर देखने के लिए आज जी प्लेस्टोर से आमेने सिंधी आप डाउनलोड करें और हमारी न्यूज के अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्स्राइक पर हो वहले कंद बना ना पिलिए थानिवाल